अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, स्वागत है पोल्ट्री फार्मिंग के नए और एक वीडियो में। सो दोस्तों, आज मेरे फार्म में जो बोर्डिंग वगैरह है उसका काम दोस्तों जारी है और परसों करके मेरे फार्म में बाढ़ आने वाला है। तो इसके लिए दोस्तों मैं आज से ही बोर्डिंग का जो प्रिपरेशन है वो मैंने शुरू कर दिया है। सो दोस्तों, जब मेरे फार्म में चिक्स आएगी उसके पहले मैंने जो यह गोल वाला बोर्डिंग सेट बनाया है उसके अंदर लीटर का विषावन करूँगा एक दिन पहले और उसके ऊपर एक बार पेपर का विषावन करूँगा। जो भी चीज़ करूँगा उसके बाद आप लोगों को एक अपडेट दे दूँगा कि कैसे हर एक चीज़ को बारीकी से किया जाता है। तो हर एक दिन का वीडियो, हर एक वीक का जो रिपोर्ट है आप लोगों के बीच में मैं ले आता हूँ, जिसमें मैं अपना जो पूरा मैनेजमेंट है उसके बारे में भी बात करता हूँ। उसके साथ साथ जो नए पोल्ट्री फार्मर भैया है जो बहुत दिक्कत में होते हैं जब नए बिज़नेस शुरू करते हैं, ज़्यादातर पोल्ट्री फार्मिंग में तो दिक्कत ज़्यादा होती है क्योंकि ये जो बिज़नेस है इस लाइफ स्टॉक बिज़नेस है और बहुत सारे टाइम ऐसे होते हैं छोटे छोटे चीज़ के वजह से जो आपका प्रोडक्शन है उसमें दिक्कतें आती है। जैसे कि मान लेते हैं कि जितने अच्छे जितने आसान ये जो बिज़नेस है ये दिखते हैं, लेकिन जब छोटे छोटे माइनर चीज़ के ऊपर आप ध्यान नहीं देंगे तो उतना ही लॉस भी ये उठाता है। तो इसके लिए दोस्तों हर एक दिन का वीडियो मैं अपलोड करता हूँ। तो जय नए वाला जो पोल्ट्री फार्मर भैया है या फिर जो पोल्ट्री फार्मिंग से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन रखना चाहते हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। आने वाले टाइम में पोल्ट्री फार्मिंग रिलेटेड बहुत सारे वीडियो मैं देता दे रहा हूँ और देता रहूँगा दोस्तों। तो बोर्डिंग प्रिपरेशंस करने से पहले जब मैंने लास्ट जो वीडियो डाली थी वहाँ पर मैंने फार्म क्लीनिंग के बारे में बहुत सारे बातें किया था कि फार्म क्लीनिंग कैसे किया जाता है। तो अगर आप फार्म क्लीनिंग के बारे में जानना चाहते हो तो मेरा चैनल में जाके वीडियो देख सकते हो। तो फार्म क्लीनिंग जब मैं किया था उसके जो पुराना वाला जो आने वाले जो पिछले शेड्यूल था वहाँ पर जो हफर वगैरह है, पानी का जगह है, उसको बारीकी से साफ़ सफाई किया, टैंक को अच्छे से साफ़ सफाई किया और उसके बाद 505 बाढ़ आने से एक दिन पहले एक बार कीटनाशक से पूरा फार्म को स्प्रे कर दिया, जिसके वजह से जो माइनस से माइनस दिक्कत या फिर पॉइजन से रह जाता है बाढ़ फार्म के अंदर वो दोस्तों ख़त्म हो जाए। उसके बाद चून ब्लीचिंग पाउडर से अच्छे से सैनिटाइज कर दिया। इसके बारे में बार बार मैं बातें करता हूँ क्योंकि बहुत सारे फार्मर भाई क्या करते हैं, बारीकी से काम को नहीं करते और जो पॉइजन्स है, फंगस है वो रह जाते हैं और उनको दिक्कत उठाना ज़्यादा पड़ते हैं। ठीक है, तो इसके लिए दोस्तों मैं इस चीज़ के बारे में रिपीटेडली बातें करता हूँ जिसके वजह से आपके ध्यान में और रहे। तो दोस्तों अभी बोर्डिंग मैं आज ही कर सकता था, लेकिन मैंने बाद एक दिन पहले ही मैं बोर्डिंग करूँगा। बोर्डिंग करने से आ, पहले मैं एक दो चीज़ आप लोगों को बता देता हूँ।
तो दोस्तों, जिस जगह पर आप बोर्डिंग करेंगे, बोर्डिंग करने से पहले दोस्तों वो जो बोर्डिंग वाला जो शेप है उसके अंदर आप थोड़े थोड़े करके ब्लीचिंग पाउडर ऐड कर दीजिए, क्योंकि जो चीक्स है वो तीन चार दिन इस बोर्डिंग के अंदर रहेगी। तो अगर माइनर पॉइजन्स भी फार्म के अंदर मिट्टी के ऊपर रह जाती है तो वो जो पॉइजन्स है वो डिटेक्ट हो जाएगा। उसके ऊपर लीटर का बिछावन कीजिए, पहली बात तो ये है। दूसरी है कि छोटे बर्ड में सबसे ज़्यादा दिक्कत भारी चीज़ है कि उसको फीड कंजम्पशन ज़्यादा कराना पड़ता है। तो फीड कंजम्पशन ज़्यादा करवाने के लिए आप हमेशा कोशिश कीजिए दो चीज़ का इस्तेमाल करना, एक है टायर फीडर और दूसरा है टार्बो फीडर। टार्बो फीडर तो हर एक फार्मर यूज़ करते हैं क्योंकि टार्बो फीडर इस्तेमाल करने से फीड कंजम्पशन ज़्यादा होते हैं, लेकिन मैं टायर फीडर भी इस्तेमाल करता हूँ क्योंकि टायर फीडर में क्या आता है कि आपको खरीदने में कॉस्टिंग नहीं लगता, ठीक है। आप बाज़ार से जो ख़राब वाला जो साइकिल का टायर है वो आप ले आ सकते हो और फीड का जो बैग है उसके अंदर दे करके वो फीडर बना सकते हो। और छोटे टायर फीडर में बाढ़ का फीड कंजम्पशन बहुत बढ़िया से होते हैं, तो उसको आप इस्तेमाल कर सकते हो छोटे बाढ़ के लिए, ठीक है। एक से तीन चार दिन जब तक बोर्डिंग के अंदर रहेगी, पाँच दिन तक आप टायर फीडर इस्तेमाल कर सकते हो। टायर फीडर में बहुत ही अच्छा रिजल्ट आते हैं, ठीक है। तो इसका दूसरा चीज़ आप मान सकते हो। और अगर आपके पास फीडर कम है तो आप छोटे-छोटे ऑटो टैंकर का भी इस्तेमाल कर सकते हो। वो उसमें भी आप जितने ज़्यादा फीडर, जितने ज़्यादा पानी का जगह आप ऐड कर देंगे, उतने ही जो आपका पानी का कंजम्पशन है बाढ़ का बढ़ जाएगी और आपका रिजल्ट है बड़े बढ़िया आएगी। एक से तीन दिन मेजर क्रूशियल मैनेजमेंट होना चाहिए। तीन से दस दिन के अंदर जो मैनेजमेंट है उसके ऊपर पूरा ध्यान देना होना चाहिए। और एक से दस दिन अगर आपका बाढ़ का गट सही से हो जाता है, अगर आपका बाढ़ में जो छोटे टाइम पे अगर गट सही से मिल जाता है, तो आने वाले टाइम में आप लास्ट बीस दिन पच्चीस दिन के अंदर बाढ़ आसानी से ग्रोथ दे देते हैं। लेकिन छोटे टाइम में अगर बाढ़ में दिक्कतें ज़्यादा हो जाते हैं, आप छोटे-छोटे चीज़ के ऊपर ध्यान नहीं देते हो, तो आने वाले टाइम में आप जितने भी मैनेज करने की कोशिश करें तो उसको दिक्कत आपको ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो कोशिश करना हमेशा छोटे बाढ़ में जब भी कोई प्रॉब्लम आए तो पहले ही उसको बारीकी से नोटिस करना, उसके ऊपर पूरा मैनेजमेंट करना। और मेडिसिन्स के बारे में जो शेड्यूल है वो टाइम टाइम पे वेदर के हिसाब से day one, day two, day three उसको प्योरली मैनेजमेंट करना टाइम के हिसाब से, क्योंकि छोटे बाढ़ में पानी फीड कम इंटेक करते तो उसका डोज अच्छे से देना, उस पानी को अच्छे से पिलाना, फीड को अच्छे से देना, उस चीज़ के ऊपर भी आपको हमेशा एक शेड्यूल मेंटेन करना होता है, ठीक है। तो उसको बारे में आने वाले वीडियो में मैं बात करूंगा जब मेरे फार्म में चिक्स आएगी, बोर्डिंग प्रिपरेशन होगी। तो आशा करती हूँ कि वीडियो आपको बहुत पसंद आए होंगे। आने वाले टाइम में बहुत सारे वीडियो पोल्ट्री फार्मिंग एग्रीकल्चर से रिलेटेड आप लोगों के साथ मैं शेयर करूँगा। दुआ कीजिए मेरे लिए, आप भी स्वस्थ रहे। अल्लाह हाफिज़ दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।